Hello students, welcome to Magnet Brains. मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी और आज हम शुरू करेंगे class 10th physics का चैप्टर लाइट, जिसमें हम एग्जाम्पलर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं और उसमें हम आज की वीडियो में बात करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ठीक है, तो शुरू करें अपन। चलो तो अब देखते हैं अपन यहां पर क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोलता है इसके अंदर। Which of the following can make a parallel beam of light when light from a point source is incident on it? क्या बोला उसने? इनमें से कौन है जो पैरेलल रेज ऑफ लाइट बना सकता है जब कोई पॉइंट सोर्स से रेज ऑफ लाइट उसके ऊपर फॉल हो? मेरी बात को सुनना, सवाल क्या बोल रहा है कि किसी भी पॉइंट सोर्स से, मतलब कोई भी सोर्स ऑफ लाइट है जो पॉइंट साइज का है, उस पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट से अगर लाइट उसके ऊपर फॉल हो तो वो पैरेलल रेज बना दे, वो इनमें से कौन है? तो सुनना ध्यान से बेटा आप लोग, यहां पर देखें, concave mirror as well as convex lens, yes, यहीं पर अपना आंसर आ गया। कॉन्केव मिरर भी पैरेलल रेज बना सकता है आफ्टर रिफ्लेक्शन और कॉन्वेक्स लेंस भी बना सकता है पैरेलल रेज आफ्टर रिफ्रैक्शन। आपको पता होगा कि अगर कोई कॉन्केव मिरर है, ये कॉन्केव मिरर है, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये मान लो उसका फोकस है, तो कोई अगर इंसिडेंट रे फोकस से पास होते हुए आती है तो रिफ्लेक्शन के बाद क्या हो जाती है वो? Parallel to principal axis. ठीक है, सिमिलरली अगर हम बात करें कॉन्वेक्स लेंस की, यह है कॉन्वेक्स लेंस, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये आपका फोकस F1 मान लो, तो अगर कोई इंसिडेंट रे फोकस से पास होती है तो रिफ्रैक्शन के बाद क्या हो जाती है? Parallel to principal axis. ठीक है, तो concave mirror and convex lens ये दोनों पैरेलल रेज बनाने की ताकत रखती है when incident ray traveling along the focus, traveling along the focus. Is it clear? कोई दिक्कत तो नहीं? तो आपका आंसर होगा यहां पर ए। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 1। आगे बढ़े हम लोग, चलें देखें।
क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोलता है, बिल्कुल ध्यान से आप लोग सुनना यहां पर। A 10 millimeter long oil pin is placed vertically in front of a concave mirror. 10 mm का एक ऑल पिन है जिसको हमने परपेंडिकुलरली प्लेस किया है in front of a concave mirror. ठीक है, okay. A 5 millimeter long image of the oil pin is formed at 30 centimeter in front of the mirror. ठीक है, 10 मिलीमीटर का ऑल पिन है, उसकी इमेज बन रही है 5 mm की, मतलब ये 5 mm हो गया साइज ऑफ इमेज, ये 10 mm क्या है, साइज ऑफ ऑब्जेक्ट। और ये इमेज कहां पर बन रही है, 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर in front of concave mirror. मतलब ये जो इमेज है ना वो रियल इमेज है, ठीक है, और वो रियल इमेज बन रही है 30 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर। और आपको पता होगा कि अगर रियल इमेज है तो जिस साइड ऑब्जेक्ट है उसी साइड इमेज बनी होगी। तो यहां पर v की वैल्यू माइनस थर्टी लेंगे बाय साइन कन्वेंशन, ठीक है, minus thirty centimetre. Is it clear? Okay. अब यहां पर निकालने के लिए क्या बोल रहा है, the focal length of this mirror is, तो बताओ उस मिरर का फोकल लेंथ कितना है। तो मेरी बात को सुनो, अगर आपको फोकल लेंथ निकालना है तो आप फॉर्मूला यूज करते हो one upon F is equal to one upon V plus one upon U, this is mirror formula. तो अगर आपको एफ चाहिए तो आपको वी और यू दोनों चाहिए। पहले मेरे पास वी तो है लेकिन मेरे पास अभी यू नहीं है, मतलब ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस मेरे पास अभी नहीं है। तो पहले हम क्या निकालेंगे, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। तो सुनो ध्यान से, यहां पर देखो, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस निकालने के लिए हमें यहां पर मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यूज करना होगा। तो आपको यह पता होगा कि मैग्निफिकेशन रेशियो होता है height of image to height of object, इसका रेशियो होता है ये is equal to minus V upon U भी होता है। मैग्निफिकेशन का formula in terms of distance ये होता है, ठीक है। अब मेरी बात को सुनना, यहां पर हाइट ऑफ इमेज कितनी है, 5 mm, लेकिन ये रियल इमेज है तो रियल होगा तो इन्वर्टेड भी होगा। तो इस 5 mm को हम क्या लेंगे, माइनस फाइव। तो ये देखो माइनस फाइव एमएम अपॉन ये हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट कितना गिवन है? 10 mm, और ये ऊपर की तरफ प्लेस किया हुआ है, तो हम इसको क्या लेंगे? पॉजिटिव। तो यहां पर 10 mm हो जाएगा पॉजिटिव, ठीक है कि नहीं है? Okay, is equal to minus v की वैल्यू कितनी है? माइनस थर्टी, ठीक है, ये माइनस पहले से है और v की वैल्यू खुद नेगेटिव है, अपॉन u। अब बस कैलकुलेशन करना है अपन को। आओ यहां पर minus one by two is equal to ये हो गया थर्टी बाई यू, तो u is equal to cross into करेंगे तो minus u equal to sixty, तो u is equal to minus sixty ना, ठीक है। तो यहां पर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कितना आ गया? 60 सेंटीमीटर। नेगेटिव तो बस ये शो कर रहा है कि वो लेफ्ट साइड में है, है कि नहीं? अब चलो, मेरे पास u है, मेरे पास v है, अब मुझे क्या निकालना है? फोकल लेंथ। आओ निकालते हैं। देखो one upon f is equal to one upon v plus one upon u, ठीक है। अब देखो वन अपॉन एफ निकालना है मुझे, वन अपॉन वी, v कितना है? Minus thirty plus one upon u, u कितना है? Minus sixty. तो आप बताओ यहां पर इसको क्या लिख सकते हैं? Minus one by thirty minus one by sixty. तो यहां पर एलसीएम कितना आएगा? सिक्सटी। तो ये हो जाएगा माइनस टू, ये minus one, this is minus three by sixty, ये कैंसिल आउट, ये हो गया minus one by twenty equal to one upon f. अब इसको उल्टा करोगे तो ये भी उल्टा हो जाएगा, तो आप यहां पर लिख सकते हो ना focal length is equal to minus twenty centimetre. और भाई कॉन्केव मिरर है तो कॉन्केव मिरर का फोकल लेंथ नेगेटिव होता है, आपको पता होगा ये, ठीक है। तो फोकल लेंथ की वैल्यू आ रही है माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। देखते हैं ऑप्शन में कहां है, yes Bombay, B is the answer. Simple question, ठीक है। मैग्निफिकेशन से निकाला हमने ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और फिर u और v का इस्तेमाल करके फोकल लेंथ निकाल लिया, ठीक है। चलें इसको आप पहले कॉपी करें, फिर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलें, हो गया कॉपी, ओके।
क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोलता है, देखो ध्यान से। Under which of the following condition a concave mirror can form an image larger than actual object. किस कंडीशन में कॉन्केव मिरर बड़ी इमेज बनाएगा? ठीक है, ओके, ऑप्शन देखते हैं। देखो भाई, बड़ी इमेज तभी बनती है जब ऑब्जेक्ट रखा होता है between focus and centre of curvature, तो ही बड़ी इमेज बनती है रियल में। ठीक है, चलो आओ देखते हैं। When object is kept at distance equal to its radius of curvature, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर पे अगर ऑब्जेक्ट रखा हो तो, ठीक है, तो वहां तो सेम साइज की इमेज बनती है, लेकिन हमें बड़ी इमेज चाहिए, नहीं। When object is kept at a distance less than its focal length, यहां पर वर्चुअल इमेज बनती है। ठीक है, हमें रियल की बात करनी है अभी। Okay, when object is placed between the focus and centre of curvature, यही हमने बात की थी कि जब फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में होगा ऑब्जेक्ट तो वो बड़ी इमेज बनाएगा, बियॉन्ड सी इमेज बनाता है और बड़ी इमेज बनाता है वो। ठीक है कि नहीं, क्लियर है? तो हमारा आंसर होना चाहिए C, C is the answer. एक बार डी पढ़ लेते हैं। When object is kept at distance greater than its radius of curvature, मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर से ज्यादा डिस्टेंस पे अगर रखा हो ऑब्जेक्ट, मतलब बियॉन्ड सी रखा हो ऑब्जेक्ट अगर, तो वहां तो इमेज छोटी बनती है ना। ठीक है, चलें, तो यहां पर क्लियर होता है कि हमारा आंसर सी होगा। क्लियर? ठीक है, चलें अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर। आओ, क्या बोलता है इसके अंदर, बिल्कुल ध्यान से समझना। ठीक है, यहां पर जो फॉर्मूला यूज होगा उसको बिल्कुल दिमाग में बिठाना है आपको। आओ पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन में क्या बोलता है, figure this shows a ray of light as it travel from medium A to medium B. आप देख सकते हैं यहां पर रे जो है वो ट्रैवल कर रही है from medium A to medium B. ठीक है, okay. Refractive index of the medium B relative to medium A is, मतलब मुझे निकालनी है यहां पर refractive index of medium B with respect to medium A, मुझे ये निकालनी है। ठीक है, चलें अब यहां पर हम लोग ये वैल्यू निकालने के लिए लॉ का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिसको हम कहते हैं स्नेल्स लॉ। आप लोगों ने पढ़ा हुआ है स्नेल्स लॉ, उसका हम इस्तेमाल करेंगे to find refractive index of medium B with respect to A. ठीक है, अभी ध्यान देना यहां पर, इस डायग्राम पे पहले कंसंट्रेट करो आप।
यहां पर ये इंसिडेंट रे है तो इसे क्या बोलेंगे 60 डिग्री को? एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है, ओके। ये आपका क्या होगा 45 डिग्री एंगल ऑफ Refraction, तो ये हो जाएगा आपका एंगल ऑफ Refraction, ठीक है। अब स्नेल्स लॉ क्या बोलता है, सुनना ध्यान से। By Snell's law, by Snell's law, ध्यान देना बेटा आप लोग यहां पर देखो, sine I by sine R, sine of angle of incidence to sine of angle of refraction always equal to refractive index. अब मुद्दा उठता है कि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आप बोलते रहो, लेकिन किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? तो सुनना ध्यान से आप लोग, जिस मीडियम में रे की एंट्री होती है उसका लेते हैं refractive index with respect to जहां से एंट्री हो रही है। आप बताओ रे की एंट्री कहां हो रही है? मीडियम बी में एंट्री हो रही है, और कहां से एंट्री हो रही है? ए से एंट्री हो रही है। तो हम किसका लेंगे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स? बी का लेंगे विद रिस्पेक्ट टू ए। तो यहां पर हम बोलेंगे refractive index of B with respect to A. जिस मीडियम में एंट्री होती है उसका लेते हैं refractive index with respect to जहां से एंट्री हो रही है। Is it clear? ठीक है, ओके। अब बताओ साइन आई मतलब sine 60 degree, sine R मतलब sine 45 degree is equal to refractive index of B with respect to A, ठीक है, ओके। साइन 60 की value root three by two, sine 45 degree की value one by root two equal to N B A. चलें अब ध्यान देना आप लोग, यहां पर इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। आपको पता होगा ऊपर फ्रैक्शन नीचे फ्रैक्शन, तो ऊपर वाले को एज इट इज लिखते हैं और नीचे वाले को पलट देते हैं, है कि नहीं? ओके, इक्वल टू एनबीए चल रहा है अपना। अब ध्यान दो, तुम बताओ इस टू में दो रूट टू छुपे होते हैं ना, क्या मैं टू को लिख सकता हूं root two into root two लिख सकता हूं? तो आप बताओ एक रूट टू निपटा दूंगा तो एक रूट टू यहां का बच जाएगा ना, ठीक है, तो आप बताओ यहां पर आंसर क्या आया? Root three by root two is equal to refractive index of B with respect to A. This is your answer. तो देखते हैं कौन से ऑप्शन में है ये, option A, root three is to root two. तो याद रखना स्नेल्स लॉ में एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट बता रहा हूं मैं, sine of angle of incidence to sine of angle of refraction always equal to refractive index. लेकिन किसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसमें कंफ्यूजन होता है, तो इस कंफ्यूजन को दूर कर लो। जिस मीडियम में रे ऑफ लाइट का Refraction हुआ है ना, जिसमें एंट्री हुई है, उसका लेते हैं refractive index with respect to जहां से एंट्री हुई है। ठीक है, फिर अपने आप आपका काम हो जाएगा। तो ये था आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर 4। तो आप इसको वीडियो पॉज करके कॉपी करें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलें, कॉपी हो गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन नंबर 5 में क्या बोलता है, A light ray enters from medium A to medium B as shown in figure. आप देखें इस फिगर में रे ऑफ लाइट एंटर हो रही है मीडियम ए से मीडियम बी में। ओके, सवाल क्या बोलता है आगे देखो, the refractive index of medium B relative to A will be, ठीक है, refractive index of B relative to A will be greater than unity, मतलब 1 से बड़ी होगी क्या इसकी वैल्यू, लेस देन यूनिटी, क्या 1 से छोटी होगी इसकी वैल्यू, इक्वल टू यूनिटी, क्या इसकी वैल्यू 1 होगी या 0 होगी। ठीक है, आओ हम देखते हैं। यहां पर मैं आपको एक बिल्कुल शॉर्ट तरीका बताता हूं, ठीक है, सुनना ध्यान से आप लोग। यहां पर देखो, आप बताओ रे ऑफ लाइट जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में गई है, ए टू बी गई है, तो उसकी बेंडिंग टुवर्ड द नॉर्मल हुई है ना, और टुवर्ड द नॉर्मल बेंडिंग कब होती है? जब ray of light rarer to denser में जाती है, मतलब मीडियम बी क्या होगा? डेंसर। और अगर मीडियम बी डेंसर है मतलब उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी ज्यादा होगा as compare to medium A. तो बी का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ए के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा होगा। और उसने क्या पूछा है कि refractive index of B relative to A will be. तो मेरी बात को सुनना, refractive index of B with respect to A, इसको हम लिखते हैं एनबी अपॉन एनए।
मतलब refractive index of medium B with respect to A को हम लिखते हैं absolute refractive index of B upon absolute refractive index of A. तो आप बताओ, ये डेंसर है ना, ये डेंसर है, ये क्या है, रेयरर, ठीक है, और डेंसर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है, तो ऊपर वाली वैल्यू ज्यादा, नीचे वाली वैल्यू कम, तो ज्यादा अपॉन कम करोगे तो आंसर मोर देन वन आएगा ना, ठीक है। ये बड़ा अपॉन छोटा, तो इसको सॉल्व करोगे तो आंसर ग्रेटर देन वन आएगा। मतलब ये वाली वैल्यू वन से बड़ी होगी, मतलब ये वाली वैल्यू भी वन से बड़ी होगी, ठीक है। तो यहां पर आंसर होगा ग्रेटर देन यूनिटी। तो ऑप्शन कौन सा है, A. Simple, rarer to denser अगर रे ट्रेवल कर रही है तो ऑब्वियस ही बात है कि डेंसर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन से बड़ी होगी, है कि नहीं, ठीक है। तो ये सिंपल सा आपका आंसर हो गया ए ऑप्शन, ठीक है। चलें तो ये कॉपी करें, फिर हम आगे देखते हैं। ओके ठीक है, चलो अब देखना क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोलता है वो। Beams of light are incident through the holes A and B and emerge out of box through the holes C and D respectively as shown in the figure this. ठीक है, देखो ये एक बॉक्स है, इसमें यहां पर दो होल है, यहां पर दो होल है। तो उसने क्या बोला, जो बीम ऑफ लाइट ए से एंटर हो रही है वो सी से बाहर निकल रही है, और जो बी से एंटर हो रही है वो डी से बाहर निकल रही है, ठीक है, ओके। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, which of the following could be inside the box, मतलब उस बॉक्स के अंदर क्या होगा, क्या रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब होगा, कि कॉन्वेक्स लेंस होगा उसके अंदर, कि कॉन्केव लेंस होगा, कि प्रिज्म होगा। मतलब इस बॉक्स में इन चारों में से क्या होगा ताकि जो रिफ्रा-, जो आपका रे ऑफ लाइट है आउटपुट में वो पैरेलल निकले। तो मेरी बात को सुनना ध्यान से, आप ये बताओ इन चारों में से ऐसा कौन सा है, कौन सा ऐसा ट्रांसपेरेंट मीडियम है जिसमें इंसिडेंट रेज और इमरजेंट रे आपस में पैरेलल होते हैं?
तो आपका जवाब आएगा कि सर ये रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब में होता है। आपको पता होगा कि रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब में ही आपका इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे आपस में पैरेलल होते हैं एंड लैटरली डिस्प्लेस्ड होते हैं, ठीक है कि नहीं? तो यहां पर मेरी बात को सुनो, इंसिडेंट रेज और ये जो इमरजेंट रेज है ये दोनों आपस में पैरेलल है कि नहीं? बस लैटरली डिस्प्लेस्ड है। ये ऐसे था, अब ये डिस्प्लेस होके ऐसा है। यहां भी सेम कहानी है कि incident rays and emergent rays आपस में क्या है? पैरेलल है, बस लैटरली डिस्प्लेस्ड है। और ये कहानी किसमें होती है? रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब में, ठीक है। तो आंसर यहां पर होगा रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब, ठीक है। आ रही है बात समझ में? Since through rectangular glass slab the incident rays are parallel to emergent rays, therefore our answer is A. ठीक, चलो आगे बढ़े हम लोग यहां पर, चलें देखना ध्यान से क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या बोलता है वो। देखो, a beam of light is incident through the holes on side A, मतलब साइड ए में होल्स हैं, वहां से बीम ऑफ लाइट की एंट्री हो रही है। देखो इतने सारे रेज हैं उस बीम में, है ना, दस रेज है यहां पर, ठीक है, okay. And emerges out of the holes on the other face of the box, दूसरे वाले फेस से ये रेज बाहर निकल रही हैं, ठीक है, okay. Which of the following could be inside the box? तो अब बताओ इस बॉक्स के अंदर क्या रहा होगा कि पैरेलल रेज, पैरेलल रेज ऐसे कन्वर्ज होके निकले, ठीक है, क्या रहा होगा अंदर? तो ऑप्शन क्या क्या है मेरे पास? कॉन्केव, कॉन्केव लेंस रहा होगा, कि रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब रहा होगा, कि प्रिज्म रहा होगा, कि कॉन्वेक्स लेंस रहा होगा। तो भैया रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब तो इस केस में नहीं हो सकता, क्योंकि इमरजेंट रेज और इंसिडेंट रेज आपस में पैरेलल नहीं है। तो अंदर क्या हो सकता है बाकी तीनों के मुकाबले? कॉन्केव की प्रिज्म की कॉन्वेक्स लेंस। चलो आओ देखते हैं यहां पर, सुनो, अगर मान लो मैं यहां पर कॉन्केव लेंस रखता हूं, ठीक है, अब आप बताओ जैसी ये रेज ऑफ लाइट यहां पर इंसिडेंट होगी, ठीक है, ये मैं प्रिंसिपल एक्सिस मान लेता हूं इसको, ठीक है, तो आप बताओ यहां पर मैं फोकस मान लेता हूं, तो तुम बताओ ये parallel rays of light refraction के बाद ऐसे पास होंगी, ये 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 ऐसे पास होंगी। तो आप देखिए यहां पर ध्यान से, ये जो पैटर्न यहां पर दिख रहा है वो कॉन्केव लेंस और कॉन्वेक्स लेंस रखने से मैच कर रहा है ना। तुम देख सकते हो कि पैरेलल रेज ऑफ लाइट जब उस कॉन्वेक्स लेंस पे हिट करेंगी, ठीक है, तो रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास होगी वो, मतलब सारी रेज फोकस पे आके कन्वर्ज होंगी। तो कुछ इस टाइप का पैटर्न ऑब्जर्व होगा ना। जो प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर वाली रेज है वो फोकस से पास होके नीचे की तरफ जाएंगी, और जो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे की तरफ है वो रिफ्रैक्शन के बाद फोकस से पास होके ऊपर की तरफ जाएंगी। तो ऐसा यहां पर बंच बनेगा ना, ऐसे करके, ऐसे करके, ठीक है। तो यहां पर अगर अंदर कॉन्वेक्स लेंस को प्लेस करते हैं तो वही पैटर्न दिखेगा जो इस डायग्राम में गिवन है। आ रही है बात समझ में? ठीक है, तो यहां पर आंसर क्या होगा? Convex lens, that is option D. आ रही है बात समझ में? तुम बोलोगे सर एक बार कॉन्केव लेंस रख के ही बता दो कि, कि वहां पर ऐसा क्यों नहीं होगा। तो एक बार देख लो कॉन्केव लेंस में ऐसा क्यों नहीं हो सकता। देखो, अगर मैं अंदर रखता कॉन्केव लेंस तो ये जो पैरेलल रेज ऑफ लाइट आती वो डाइवर्ज होती है ना। ये जो पैरेलल रेज ऑफ लाइट आएंगी वो क्या होंगी? डाइवर्ज होंगी, ठीक है। तो यहां पर रेज यहीं पर आकर के ऐसे डाइवर्ज हो जाएंगी, तो आपका इसके थ्रू जो पैटर्न मिलेगा वो इस गिवन डायग्राम से मैच नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या होता है? Convex lens. Is it clear? ठीक है, ओके। तो ये आप लोग कॉपी कर ले, फिर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए ध्यान से आप लोग क्वेश्चन नंबर 8 में क्या बोल रहा है वो, ठीक है। Which of the following statement is true? इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है वो हमें पकड़ना है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन चेक करते हैं हम लोग। A convex lens has 4 dioptre power.
having a focal length 0.25 metre. तो सुनो, कॉन्वेक्स लेंस है तो उसका पावर पॉजिटिव होना चाहिए, वो पॉजिटिव पावर दिया हुआ है, मतलब यहां पर ठीक है, पॉजिटिव पावर तो होना चाहिए। लेकिन एक बार चेक कर लेते हैं कि अगर पावर 4 डायोप्टर है तो क्या वाकई में फोकल लेंथ 0.25 मीटर होगा? देखते हैं। तो आप बताओ, फॉर्मूला पड़ा होगा P is equal to 1 upon F, ठीक है, पावर की वैल्यू कितनी है 4 डायोप्टर, 1 अपॉन एफ, तो यहां पर एफ की वैल्यू कितनी होगी 1 अपॉन 4, और 1 अपॉन 4 का मतलब 0.25 ना मीटर। सुनना ध्यान से, आपने ये पढ़ा होगा कि P is equal to 1 by F formula use करते हैं जब फोकल लेंथ मीटर में हो, और हमें यहां पर फोकल मीटर में ही चाहिए तो हम यही फॉर्मूला यूज करेंगे। तो आप बताओ, पावर अगर 4 डायोप्टर है तो फोकल लेंथ की वैल्यू 0.25 मीटर आ रही है ना, मतलब ये जो स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यहां पर ऑप्शन ए हो जाएगा आंसर, मतलब बाकी तीन ऑप्शन को देखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि सिंगल चॉइस है। ठीक है कि नहीं है? बाकी को अगर तुम देखोगे भी तीनों को तो आप गलत पाओगे। Is it clear? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 8 जिसका आंसर है ए। तो आप लोग इसको कॉपी कर लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ओके, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 में क्या बोलता है वो। Magnification produced by a rear view mirror और fitted in a vehicle is. जो रियर व्यू मिरर होता है अपने गाड़ियों में जो लगा होता है ना साइड में, जिससे हम पीछे आने वाले गाड़ी को देखते हैं, ठीक है, उसका मैग्निफिकेशन क्या होगा? क्या वो लेस देन 1 होगा कि मोर देन 1 होगा कि इक्वल टू 1 होगा, या कैन बी मोर देन और less than depending upon the position of object in front of it, है कि नहीं? मतलब ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस पर डिपेंड करेगा कि उसका मैग्निफिकेशन 1 से ज्यादा होगा कि 1 से कम होगा। मतलब मैग्निफिकेशन के बारे में आपको यहां पर बताना है। तो सुनो, रियर व्यू मिरर में कौन सा मिरर लगता है? कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। और कॉन्वेक्स मिरर हमेशा छोटी इमेज बनाती है, हमेशा वो छोटी इमेज बनाएगी चाहे कुछ हो जाए। तो अगर हमेशा वो छोटी ही इमेज बनाएगी तो उसकी मैग्निफिकेशन क्या होगी? लेस देन 1 ना।
ठीक है, आपको यह पता होगा कि अगर छोटी इमेज बना रही है तो लेस देन 1, बड़ी इमेज बनाती है तो मोर देन 1, अगर सेम साइज की इमेज बन रही है तो इक्वल टू 1। ठीक है, लेकिन कॉन्वेक्स मिरर हमेशा छोटी इमेज बनाती है, मतलब उसका मैग्निफिकेशन हमेशा लेस देन 1 होगा। This is informatory. ठीक, तो यहां पर आंसर हो जाएगा लेस देन 1। ठीक है, ऑप्शन ए। सिंपल क्वेश्चन। ठीक है, चलो तो अब हम आगे बढ़ते हैं सीधे क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ आ जाओ। देखो क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोल रहा है, rays from sun converge at a point 15 centimetre in front of a concave mirror. जो सन से रेज आ रही है वो कॉन्केव मिरर के थ्रू किस पॉइंट पे कन्वर्ज हो रही है? At a distance 15 centimetre. 15 centimetre के दूरी पर सारी सन रेज रिफ्लेक्शन के बाद कन्वर्ज हो रही हैं। ठीक है, और आपको यह पता होगा कि सन मतलब डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, और डिस्टेंट ऑब्जेक्ट से रेज कैसी आती है? पैरेलल आती है, और parallel rays of light reflection के बाद फोकस पे कन्वर्ज होती है। Parallel rays of light reflection के बाद फोकस पे कन्वर्ज होती है। और उसने कहा कि 15 सेंटीमीटर के दूरी पे कन्वर्ज हो रही है, इसका मतलब इनडायरेक्टली वो बोलना चाह रहा है कि उसका फोकल लेंथ कितना है, 15 सेंटीमीटर। तो यहां पर जो पहला स्टेटमेंट में जो इंफॉर्मेशन है ना, उससे आपको यह पता लग गया कि उस मिरर का फोकल लेंथ कितना है। तो उसका फोकल लेंथ कितना हो गया, 15 सेंटीमीटर। ठीक है, ओके, अब आगे पढ़ते हैं, पहले क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है आगे। Where should an object be placed so that size of its image is equal to size of object? Object को कहां पर प्लेस करें ताकि इमेज की साइज सेम हो एज ऑब्जेक्ट। तो सबको पता है ये चीज, अगर आपने रे डायग्राम पढ़ा हुआ है तो आपको पता होगा कि अगर हम ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखते हैं, मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर के बराबर डिस्टेंस पे रखते हैं, तो वहां पर सेम साइज की इमेज बनती है और वहीं पर बनती है इमेज। ठीक है, तो हम यहां पर कहां पर प्लेस करेंगे ऑब्जेक्ट को? एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, मतलब distance equal to radius of curvature.
ठीक है, तभी सेम साइज की इमेज बनेगी। तो देखते हैं ऑप्शन में क्या बोल रहा है। 15 centimetre in front of mirror, ये तो फोकस पे बोला ऑब्जेक्ट को, नहीं। 30 centimetre in front of mirror, हां तुम बताओ रेडियस ऑफ कर्वेचर के दूरी पे प्लेस करना होगा टू ऑब्टेन सेम साइज, ठीक है। और रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है? फोकल लेंथ का डबल, और फोकल लेंथ यहां पर कितना निकला हुआ है? 15 सेंटीमीटर। तो आप बताओ रेडियस ऑफ कर्वेचर होगा ना ट्वाइस ऑफ एफ, मतलब 2 into fifteen that is 30 centimetre, मतलब 30 सेंटीमीटर की दूरी पे अगर हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो सेम साइज की इमेज मिलेगी एज ऑब्जेक्ट। तो हमारा ऑप्शन बॉम्बे सही है, B is the right answer. ठीक है, आगे देखते हैं, बिटवीन 15 एंड 30 नहीं, मोर देन 30 बियॉन्ड सी वाला केस नहीं, ठीक है, तो यहां पर सीधा सा आंसर है आपका बी, सिंपल क्वेश्चन। ठीक है, चलो तो उसको कॉपी करें जरा, फिर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओके, अब देखते हैं यहां पर क्वेश्चन नंबर 11 में क्या बोलता है, सुनना ध्यान से। A full length image of a distant tall building can be definitely be seen by using. अगर मुझे कोई दूर एक बिल्डिंग की, एक बहुत बड़े बिल्डिंग की पूरी इमेज देखनी है तो हम किसके थ्रू देख सकते हैं? क्या हम कॉनकेव मिरर के थ्रू देख सकते हैं, कि कॉन्वेक्स मिरर के थ्रू देख सकते हैं, कि प्लेन मिरर के थ्रू देख सकते हैं, या both concave as well as plane mirror? तो मेरी बात को सुनना ध्यान से, प्लेन मिरर तो सेम साइज का बनाता है इमेज, ठीक है, तो वो टॉल बिल्डिंग की इमेज, क्या वो पूरी इमेज, मतलब पूरी बिल्डिंग की इमेज उस प्लेन मिरर के थ्रू तुम देख पाओगे क्या? उतना बड़ा मिरर थोड़ी ना है हमारे पास, तो नहीं। ठीक है, तो मेरी बात को सुनो ध्यान से। अगर आपको यह पता हो, ये जो कॉन्वेक्स मिरर होता है ना, कॉन्वेक्स मिरर जो गाड़ी के साइड में लगा होता है मिरर, रियर व्यू मिरर, ठीक है, ये बड़े से बड़े ऑब्जेक्ट की इमेज को छोटी करके दिखा देता है। आप बताओ ना, जब तुम गाड़ी में चलते हो तो साइड में जब मिरर को देखते हो तो पीछे आने वाले जो बड़ी बड़ी ट्रक है, ट्रक, बस, उस सबको आप देख लेते हो उस छोटे से मिरर में, है कि नहीं? क्योंकि वो मिरर क्या करता है, उस ऑब्जेक्ट की छोटी इमेज बना के आपको शो करता है, ठीक है कि नहीं है? तो टॉल बिल्डिंग की अगर कंप्लीट इमेज चाहिए आपको तो वो कॉन्वेक्स मिरर ही कर सकता है।
ठीक है, तो यहां पर आंसर होगा convex mirror, that is option B, Bombay. Simple, this is informatory question, बिल्कुल आपको इसका जो बेसिक नॉलेज अगर आपको पता है तो ये आपका आंसर मिल जाएगा। Is it clear? ठीक है, तो हम आगे बढ़े, चलो देखते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन में क्या बोल रहा है। In torches, search lights and headlights of vehicle the bulb is placed. जो टॉर्च होता है ना, टॉर्च देखा होगा तुम लोगों ने, ठीक है, तो टॉर्च में या जो सर्च लाइट होती है या जो आपका हेडलाइट होती है व्हीकल की, है कि नहीं, तुमने अगर सर्च लाइट नहीं देखी होगी लेकिन टॉर्च और हेडलाइट देखी होगी ना अपने गाड़ी की, ठीक है, वहां पर हम बल्ब को प्लेस कहां करते हैं, ठीक है, between the pole and focus of the reflector, मतलब जो रिफ्लेक्टर लगा होता है, ठीक है, उसके पोल और फोकस के बीच में रखते हैं क्या बल्ब को? क्या हम फोकस के करीब रखते हैं क्या बल्ब को? क्या between focus and centre of curvature रखते हैं क्या? क्या हम सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखते हैं क्या? तो मेरी बात को सुनना, कॉन्सेप्ट क्या है यहां पर, देखो मेरी बात को सुनो ध्यान से। क्या होता है, ये अगर मान लो आपका टॉर्च का फ्रंट वाला ये रिफ्लेक्टर है, ये रिफ्लेक्टर है, ठीक है, और ये रिफ्लेक्टर हम यूज करते हैं कॉन्केव मिरर। और आप बताओ हमें वहां पर क्या चाहिए कि रेज दूर तक जाए, जो रेज ऑफ लाइट है वो दूर तक जाए, मतलब पैरेलल रेज चाहिए मुझे। तो आप बताओ अगर बल्ब को तुम फोकस पे रखते हो, अगर तुम यहां पर बल्ब को प्लेस करते हो तो यहां से जो भी रेज निकलेंगी वो फोकस से पास होने वाली रेज मानी जाएंगी, और जैसे यहां से रिफ्लेक्शन होगा वो पैरेलल हो जाएगा ना, पैरेलल हो जाएगा ना, यहां पर भी देखो है कि नहीं। तो आप बताओ अगर मुझे पैरेलल रेज चाहिए आउटपुट में तो हम बल्ब को कहां रखेंगे, मतलब वो सोर्स ऑफ लाइट को कहां रखेंगे, फोकस पे ही रखेंगे ना, ठीक है, तभी पैरेलल रेज मिल पाएंगी अपन को आउटपुट में। आ रही है बात समझ में आपको यहां पर? तो यहां पर आंसर क्या होना चाहिए, very near to focus of reflector. Very near to focus मतलब फोकस पे ही। Is it clear? ठीक है, तो यहां पर आंसर हो गया आपका बी। Simple question. Okay, चलें तो आगे बढ़े हम लोग यहां पर, चलें देखें क्वेश्चन नंबर 13 में क्या बोलता है वो, the laws of reflection hold good for plane mirror only, concave mirror only, convex mirror only, या all mirrors irrespective of their shape. भाई ये लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, ये लॉ है, लॉ, ये मिरर टू मिरर वैरी नहीं करता, ठीक है। लॉ सबके लिए समान होता है, एक जैसा, कोई सा भी मिरर हो सब में वो वैलिड होता है इक्वली, ठीक है, चाहे वो प्लेन हो चाहे वो स्फेरिकल मिरर हो, कुछ भी हो। तो यहां पर आंसर क्या होना चाहिए? D, all mirrors irrespective of their shape. Shape मायने नहीं रखता यहां पर, लॉ है वो तो वैलिड रहेगा हर जगह, ठीक है। तो यहां पर आपका आंसर होगा डी, ठीक है। तो ये कुछ सिंपल सिंपल क्वेश्चन चल रहे हैं जो आपको बिल्कुल एकदम इंफॉर्मेशन टाइप है, मतलब उसके बारे में अगर आपको इंफॉर्मेशन है तो आपको आपका वो सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। चलें, तो ये हो गया आपका सिंपल सा क्वेश्चन नंबर 13। चलो आगे बढ़े। अब क्या बोलता है क्वेश्चन नंबर 14 में, देखो ध्यान से। सवाल ये बोल रहा है यहां पर, the path of ray of light coming from air passing through a glass slab traced by 4 students are shown as A, B, C and D in figure. Which one of them is correct? मतलब चार स्टूडेंट्स ने ग्लास स्लैब के थ्रू एक एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, और रेज ऑफ लाइट को ट्रेस किया, ठीक है। तो बताना है कि कौन से बच्चे ने सही ट्रेसिंग की है। आओ देखते हैं। इसमें देखो रेज ऑफ लाइट ऐसे जा रही है और ये एयर है, ये ग्लास है, मतलब रेयर टू डेंसर बेंडिंग होना चाहिए टुवर्ड द नॉर्मल। यहां बेंडिंग शो ही नहीं किया उसने, ये रॉन्ग है, ठीक है। आओ देखते हैं बी। आप बताओ, rarer to denser bending toward the normal होता है, बिल्कुल सही है। फिर denser to rarer bending away from the normal, ये भी सही है, ठीक है कि नहीं है? ओके, तो आप बताओ ये वाला जो बी वाला है, इस बच्चे ने बिल्कुल सही ट्रेसिंग की है, है कि नहीं? ओके, एक बार हम चेक कर लेते हैं, वैसे आंसर तो मिल चुका है कि बच्चे बी ने सही ट्रेसिंग की है। अब देखो सी वाला देखते हैं, यहां पर बेंडिंग शो ही नहीं किया, गलत। यहां पर देखो, यहां बेंडिंग सही शो किया है, लेकिन यहां पर बेंडिंग शो ही नहीं किया उसने, मतलब यह भी गलत। तो हमारा आंसर कौन सा होगा? बी वाला, ठीक है। तो यहां पर आंसर होगा बी। सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। चलें तो इसको आप लोग कॉपी कर लें, फिर हम आगे देखते हैं।
ओके, हो गया कॉपी। चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 15 में क्या बोलता है वो, you are given water, mustard oil, glycerine and kerosene. In which of this media a ray of light incident obliquely, मतलब एक एंगल पे अगर इंसिडेंट होता है इन मीडियम्स में, at same angle would bend the most. मतलब मेरे पास चार मीडियम है, एक केरोसिन है, एक वाटर है, एक मस्टर्ड ऑयल है, एक ग्लिसरीन है, ठीक है। चारों मीडियम पे अगर कोई इंसिडेंट रे एक एंगल पे हिट करता है, ठीक है, तो इन चारों में से कौन से मीडियम में रे ऑफ लाइट की बेंडिंग ज्यादा होगी, ज्यादा बेंडिंग होगी, ठीक है। तो सुनना ध्यान से आप लोग, हम कहते हैं कि bending is directly proportional to refractive index. मतलब मीडियम की जितनी ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगी, मतलब मीडियम जितना ज्यादा डेंस होगा, बेंडिंग उतनी ज्यादा होगी उस मीडियम में, ठीक है। तो इन चारों में अगर कंपेयर किया जाए कि सबसे ज्यादा डेंसर मीडियम कौन है, तो वो होता है ग्लिसरीन। मतलब ग्लिसरीन में ही रेज ऑफ लाइट की बेंडिंग सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। तो यहां पर आंसर होगा डी, क्योंकि ये ज्यादा डेंसर है। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये सिंपल आपका क्वेश्चन था। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। देखें ध्यान से क्या बोलता है सिक्सटींथ क्वेश्चन में, देखो ध्यान से। Which of the following rays, which of the following ray diagrams is correct for the rays of light incident on a concave mirror as shown in figure. मतलब इन चारों में से हमें पहचानना है कि कौन सा रे डायग्राम सही है, ठीक है। ओके, देखो ध्यान से आप लोग यहां पर, यहां पर इंसिडेंट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, तो फोकस से पास होना चाहिए रिफ्लेक्शन के बाद। क्या फोकस से पास हो रही है? नहीं, गलत, ठीक है। इंसिडेंट रे पैरेलल है और कहां से पास हो रही है? टू एफ से पास हो रही है, मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है, गलत, फोकस से पास होना चाहिए, ठीक है। अब देखो इंसिडेंट रे पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, रिफ्लेक्शन के बाद भी उसी पाथ के लॉन्ग रिट्रेस हो रही है, ये सही नहीं है, ये भी गलत है, ठीक है। अब बचता है लास्ट वाला, वो सही ही होगा, देख भी लेते हैं क्यों। देखो आपका incident ray parallel to principal axis है, तो रिफ्लेक्शन के बाद कहां से पास होना चाहिए? फोकस से, फोकस से पास हो रही है, ठीक है। तो यहां पर डी वाला जो आपका रे डायग्राम है वो बिल्कुल सही है। तो यहां पर आंसर कौन सा हो जाएगा? D option. Simple question, ठीक है। चलें आगे बढ़े हम लोग, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या बोलता है सेवनटीन्थ क्वेश्चन में, which of the following ray diagram is correct for the ray of light incident on lens shown in figure. अब यहां पर रे डायग्राम सही वाला पहचानना है लेंस के केस में, ठीक है। आओ देखते हैं, फोकस से पास होगा तो पैरेलल होना चाहिए रिफ्रैक्शन के बाद, हां हो गया है, ये सही डायग्राम है बिल्कुल, ठीक है। मतलब यहीं पर पहली बार में अपन को आंसर मिल गया कि ये वाला रे डायग्राम सही है। बाकी तीनों भी देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। देखो यहां पर फोकस से पास हुआ, पैरेलल होना चाहिए, लेकिन ऐसे गया, ये सही नहीं है, रॉन्ग, ठीक है। अरे भैया यहां तो रिफ्लेक्शन करा दिया उसने, ये तो बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। अब यहां देखो, यहां पर बेंडिंग कराई नहीं उसने, तो ये भी गलत है। मतलब आंसर कौन सा होगा? ए वाला, ठीक है। तो आंसर इज ए ऑप्शन, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन, ओके। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। बड़ा सिंपल सिंपल क्वेश्चन चल रहा है अभी, ठीक है। अगर आपको इंफॉर्मेशन पता है तो फटाफट आप आंसर टिक करोगे यहां पर, ठीक है। चलो अब आप देखो क्वेश्चन नंबर 18 में क्या बोल रहा है। A child is standing in front of a magic mirror. एक जादुई मिरर है, उसके सामने एक बच्चा खड़ा है, okay. She finds the image of her head bigger. उसने क्या देखा कि उसका जो सर है ना वो बड़ा दिख रहा है उसको, ठीक है, okay. The middle portion of her body of the same size, जो उसका मिडिल पोर्शन है वो सेम साइज का ऑब्जर्व हो रहा है इसको, ठीक है। And that of the legs smaller, मतलब जो उसका लोअर पोर्शन है वो छोटा विजिबल है, ठीक है। मतलब बेटा सामने एक बच्ची खड़ी है मिरर के, ठीक है, वो अपने हेड को बड़ा ऑब्जर्व कर रही है, अपने मिडिल पोर्शन को सेम साइज को ऑब्जर्व कर रही है, और अपने लोअर पोर्शन को छोटी ऑब्जर्व कर रही है, स्मॉल साइज का वहां पर ऑब्जर्व कर रही है वो, ठीक है, ओके। तो अब वो बोलता है the following is the order of combination for the magic mirror from the top. तो आपको बताना है कि उस मैजिक मिरर में ऊपर से लेके नीचे तक कौन-कौन से मिरर का कॉम्बिनेशन होगा। तो मेरी बात को सुनना, अपर पोर्शन बिगर है ना, और बिगर इमेज कौन बना सकता है? Concave mirror.
तो उस मिरर कॉम्बिनेशन में अपर पोर्शन क्या होगा? कॉन्केव। ठीक है, तो भैया ऊपर होगा कॉन्केव। ठीक है, मिडिल पोर्शन सेम साइज का ऑब्जर्व हो रहा है, मतलब ये होगा प्लेन मिरर। ठीक है, प्लेन मिरर ही बनाता है सेम साइज का इमेज। तो अब मिडिल में होगा plane mirror. Is it clear? ठीक है, ओके। और जो लोअर पोर्शन है उसका इमेज कैसा है? स्मॉल। और वो स्मॉल इमेज कौन बनाती है? Convex mirror. तो लोअर जो कॉम्बिनेशन ऑफ मिरर्स है उसमें नीचे में क्या होगा? Convex mirror, convex mirror. Is it clear? ठीक है, तो कॉन्केव बड़ी image, plane mirror same size की इमेज, कॉन्वेक्स मिरर छोटी इमेज। तो ये कॉम्बिनेशन रहेगा फ्रॉम टॉप। ठीक है, तो देखते हैं कौन सा मैच कर रहा है। पहले कॉन्केव, फिर प्लेन और फिर कॉन्वेक्स। तो यहां पर आंसर हो गया आपका सी। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन आपका। ओके, अब हम देखते हैं next question which is last question. चलो भाई हैप्पी एंडिंग करते हैं अपन, बिल्कुल ध्यान देना आप लोग। नाइनटीन्थ क्वेश्चन में क्या बोलता है वो? In which of the following the image of an object placed at infinity will be highly diminished and point size. इनमें से किसमें ऑब्जेक्ट अगर इंफिनिटी पे रखा हो तो उसकी इमेज छोटी बनती है, मतलब पॉइंट साइज की बनती है। मतलब ऑब्जेक्ट अगर इंफिनिटी पे है तो उसकी image highly diminished point size की बनेगी। इनमें से किसमें? तो भैया आंसर होगा कि चाहे कॉन्केव मिरर हो, चाहे कॉन्वेक्स मिरर हो, चाहे कॉन्वेक्स लेंस हो, चाहे कॉन्केव लेंस हो, कुछ भी हो, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो उसकी इमेज छोटी बनती है, हाईली डिमिनिश्ड बनती है। ठीक है कि नहीं? तो यहां पर देखो बोल रहा है कॉन्केव मिरर ओनली ना, कॉन्वेक्स ही ओनली नहीं, कॉन्वेक्स ही ओनली नहीं, concave mirror, convex mirror, concave lens, convex lens, भैया कुछ भी हो, अगर ऑब्जेक्ट इंफिनिटी पे है तो इमेज हाईली डिमिनिश्ड बनेगी। मतलब ऑप्शन क्या होना चाहिए? डी वाला। ठीक है, इनमें से कुछ भी हो, सभी में आपका इमेज इंफिनिटी वाले ऑब्जेक्ट का पॉइंट साइज बनेगा। ठीक है, तो ये था हमारा सिंपल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन।
ठीक है, एंड यहां पर हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ओवर होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। ठीक है, एंड जैसा कि आप लोग को पता है कि Magnet Brains जो है फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करती है from kindergarten to class twelfth. बस आपको क्या करना है, आपको magnet brains डॉट कॉम पे जाना है, वहां पर आपको अपने क्लास सेलेक्ट करनी है, अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, वहां पर आपको अपना चैप्टर सेलेक्ट करना है और फिर एक पर्टिकुलर टॉपिक सेलेक्ट करने के बाद आपका ऐसे वीडियो ओपन हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? एंड लास्ट में बस मैं यही कहूंगा कि अगर आपको इस वीडियो से नॉलेज मिला होगा तो आप इसको लाइक करें एंड अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। Thank you.